और अब बात मौसम की करेंगे इन दिनों देश में भीशन गर्मी पड़ रही है कई जगों पर तापमान 50 डिगरी को पार कर चुका है एसी और कूलर के बावजूद लोग चिड़ चिड़े हो रहे हैं लेकिन सरहत की हिफाज़त में लगे जावाज अपने जुनून से गर्म प्राण लेने पर आमदा गर्मी के बारे में सवाल करने पर ऐसा जवाब वही दे सकता है जिसकी रगों में वतन परस्ती उबाल मार रही हो जवाब सुखे मान गए न जवानों के जुनून के आगे गर्मी के पसीने चूट रही हैं माभारती के ये वो सपूत है जिनका जुनून तब से रिगिस्तान में भी कम नहीं होता तस्वीरे जैसल मेर की है जहां पारा पचपन डिग्री पार कर चुका है लेकिन मजाल है सीमा के रखवालों के हिम्मत का हिमालई तस से मस हो जाए जिस तप्ती हुई रेट में आम आदमी का फल भर के लिए खड़ा होना मुश्किल हो सकता है वहाँ बिये से जवानों के पॉलादी होसले मौसम की मार को ललकार रही है सरहदी इलाकों में तैराथ इन जवानों को पुरह से शाम तक जिस गर्म रेतीले भवंडर की तफश का सामना करना पड़ता है उसकी आम आदमी कल पना भी नहीं कर सकता प्रदेश के कई जिलों में रेड अलट जारी हो चुका है जैसल मेर्ट से लगती भारत पाकिस्तान सीमा पर इन दिनों गर्मी के तेवर तीखे होते जा रही है यहां तक कि बोनट पर रोटी तक सिक रही तपिश ऐसी कि दस मिनट ठेहर जाए तो चेहरा जुलस जाए गर्मी से बचने के लिए जवान सर पटो भी आँखों पर गोगल्स लगाई हुए भीशन गर्मी से बचने की कोशिश करती है पूछने पर कहते हैं कि उनके पास संसाधनों की कोई कमी नहीं है हमारी ट्रेनिंग उस परकार की है दूसरा हमें उच मुख्यालेों के दौरा बरिया दिकारीों के दौरा सभी परकार की सुगधाय भी उपलब्द कराई गई है जैसे आप देख रहे होंगे मैंने गोगल्स लगा रखा है पानी क्या विवस्ता होता है निम्बू पानी सभी जवान अपने साथ रखते हैं गुल्कोंडी लोग सभी अपने साथ रखते हैं साथ ही कैम्प में कॉल्स रूम की विवस्ता की गई है मिनी एमाई रूम है हमारे पास जहां पे कोई अगर बीमार होता है तो उसकी उचित देख भल की जाती है खास बात ये कि महिलाएं भी पोरुष जवानों के साथ कंधे से कंधा मिला कर ड्यूटी कर रही है सच मुझ देश के लिए जस्बा हो तो इंसान गर्मी क्या किसी भी मुश्किल को आसानी से जेज सकता है उसको चीर कर आगे बढ़ सकता है न्यूज 18 राजस्तान के लिए जैसल मेर्जी सामलदान रत्नू की रिपोर्ट